तमबाखू रुपए 40 का 50 ग्राम है तो एक कीलो का कितना रुपए होगा यहाँ पर हमें 50 ग्राम का मुल्य 40 रुपए दिया हुआ है हमें पूछा गया है कोश्चन में कि एक कीलो कितने का होगा देखिए 50 ग्राम 40 रुपए का है और हमें पूछना है एक कीलो तक कहा तक पूछना है एक कीलो तक तो अब देखिए यह ग्राम में है और यह किलो में है तो कीलो को भी अगर हम ग्राम में बदलें तो देखिए एक कीलो उच्छा जरूर जा रहा है लेकिन यहाँ पर हमें पता लगाना है 1000 ग्राम का क्योंकि एक किलो में 1000 ग्राम होते हैं अब देखिए यहाँ पर हम कितनी आसानी से हम 50 ग्राम के रेट से हम 1 किलो का रेट निकाल सकते हैं आप इसको देखिए देखे, एक हजार ग्राम तक हमको पहुचना है, पचास ग्राम से हमें एक हजार ग्राम तक पहुचना है, तो देखे किस तरह से पहुच रहे हैं, पचास ग्राम 40 रुपए का है, अब देखे जो पचास ग्राम 40 रुपए का है, तो अगर हम इसका दो गुना कर दें, तो यहा इंधर्व्य में दो गुना करना पड़ेगा अब देखिए यहां पर हमें सौ ग्राम का मिल चुका है लेकिन हमें एक कीलो तक पहुशना है तो हमें 1000 ग्राम यहां पर चाहिए, तो अब इसके लिए हमें इसका 10 गुना करना पड़ेगा, कितना गुना करना पड़ेगा, 10 गुना तो 110 में होते हैं 1000 ग्राम और यहां पर भी जब हम 10 का गुना करेंगे, तो यह हो जाएंगे कितने असी में जब हम 10 का गुना करेंगे तो यह हो जाएंगे 800 रुपए इसका मतलब यह हुआ कि यहां पर हमें 1000 ग्राम का दाम मिल गया है 800 रुपए जिसको कि हम 1 किलो भी कहते हैं तो देखे हमें 50 ग्राम का दाम पता था लेकिन हम कितनी आसानी से 1 किलो का दाम तक पहुच गए 800 रुपए किलो होगा यह तंबाखु जो है यह कितने रुपए किलो होगा 800 रुपए किलो होगा आईए एक दो एक्जामपल हम और देख लेते हैं चलिए यहां पर स्पेस बच सबसे पहले इसका दूना कर लेजिए तो यहां दूना करेंगे यानि दो से बुना करेंगे तो यह हो जाएगा सब्सक्राइब आप चाहें तो माइड में भी कर सकते हैं अब देखिए यहां पर आपको एक किलो यानि की एक हजार ग्राम कब पहुचने के लिए यहां पर दस का गुना करना पड़ेगा तो दस का गुना करना बहुत ही आसान होता है इसको जो संख्या है लिखकर पीछे एक जीरो सिर्फ बढ़ा देना है तो देखिए इसका हो जायेगा यहां पर देखिए 100 के बाद एक जीरो बढ़ा है तो यहां पर भी यह जो लिखा हुआ है एक जीरो हम और बढ़ा देंगे यह 1000 ग्राम का धाम आ चुका है इस तरह से एक केजी के दाम कितना होगा पंद्रह सो रुपए तो देखा आपने कितने आसानी से आपने पचास ग्राम कता अगर पता है तो आपने एक किलो कदाम आसानी से निकाल लिया, सिर्फ जो आपको 50 ग्राम दिया हुआ है, उसका आपको दूबना करना है, और दूबना करने के बाद आपको 1000 ग्राम तक पहुंचना है, अब आप सोच रहे होंगे, कि यहाँ पर तो 50 ग्राम, 50 ग्राम ही है, अगर 10 ग्राम, 20 ग्राम, अगर हमें मिलेगा, तो ह है पाँच रूपय कितना है मालिजिए दस ग्राम का दाम है पाँच रूपय और आपको एक किलो कादाम चाहिए किसका चाहिए एकदाम चाहिए तो बस आपको सिर्फ दो बार करना पड़े contenido दिमाख में देखिए यहां से आप सव ग्राम का नाम निकालने के लिए आपको इस तक 10 गुना करना पड़ेगा, 10 दहां में 100, तो यहां पर 10 गुना कर रहे हैं, तो इधर भी 10 गुना कर देंगे, तो 5 दहां में 50 रुपय का हो गया, अब देखिए, यहां पर सिर्फ आपको पीछे जीरो जीरो बढ़ाना है क्योंकि दस गुना जब करते हैं तो पीछे सिर्फ जीरो बढ़ा देते हैं तो यहां पर 1000 ग्राम का हो जाएगा कितना 500 रुपए और यही हमारा एक किलो का भी प्राइज हो जाएगा तो इस तरह से मुझे पूरा विश्वास है कि अब आपको यह कॉंसिप्ट पूरी तरह से समझ में आ गया होगा पहले हमें 100 ग्राम तक पहुचना है और उसके बाद उसमें हम 10 गुना कर देंगे यानि पीछे 0 बढ़ा देंगे तो हमारा एक किलो का प्राइस हमको मिल जाएगा चले कुछ हम आपको हूंवर कोश्चन दे दे रही है और इसका जवाब आपको कॉमेंट में देना है चले कोश्चन 4, 5, 6 यह मैं आपके नाम कर रहा हूं और इसका जवाब आपको कॉमेंट में देना है Q4, Q5, Q6, चलिए इसमें 20 ग्राम का दाम है 25 रुपए, तो आपको 1 केजी का दाम बताना है, यहाँ पर 25 ग्राम है 45 रुपए का, तो आपको 1 केजी का दाम बताना है, और यहाँ पर 50 ग्राम का मुल्य है 108 रुपए, और आपको 1 केजी का मुल्य बताना है कॉमेंट में, जी हाँ फ्रेंट्स यहाँ मिलती रहती हैं उमीदो का प्रभात पर, आपको आपके कमेंट पर आरहारी प्राब्लम सॉल्विंग वीडियो, अगर अभी तक आपने उमीदो का प्रभात चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं कि अभात